नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र आप सभी साथियों का GK_क्लासेस में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। साथियों, मैं आशा करता हूँ कि आप और आपका परिवार स्वस्थ और सकुशल होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो साथियों, जो भी दोस्त, जो भी मेरे भाई बहन UP B.Ed प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप हिंदी में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। आज की इस क्लास में हम लोग सामान्य हिंदी के एक और महत्वपूर्ण चैप्टर की शुरुआत करेंगे, जिसका नाम है विशेषण। आपने देखा होगा कि इससे पहले की क्लासों में हमने संज्ञा के बारे में बात किया था, उसके बाद हम लोगों ने सर्वनाम के बारे में बात किया और अब जो तीसरा अध्याय है आपका, ये है विशेषण का, यानी इस क्लास में हम लोग विशेषण पे चर्चा करेंगे। तो सभी साथी जल्दी से क्लास में आ जाएं, क्लास को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें। जो भी साथी चैनल पे नए आते हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि न्यू और लेटेस्ट अपडेट आपको समय के अनुसार मिलता रहे। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपने इससे पहले की क्लासों को नहीं देखा है तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप क्लासों को देख सकते हैं। अगर ये क्लास आपको पसंद आती है तो क्लास को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि ये क्लास आपको कैसा लगा। तो चलिए हम लोग आज की इस क्लास की शुरुआत करते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि हम लोगों ने जब शब्द विचार को पढ़ा था तो शब्द विचार के बाद में हम लोगों ने संज्ञा और सर्वनाम के बारे में चर्चा किया था। तो आपके दो चैप्टर तो यूँ ख़त्म हो चुके हैं, संज्ञा और सर्वनाम। आपको याद होगा शब्द विचार में हमने विकारी शब्द और अविकारी शब्द के बारे में बात किया था। तो उस विकारी शब्द के अंतर्गत हमने बात किया था संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के बारे में, है ना। तो संज्ञा सर्वनाम आपका हो चुका है। अब बात करेंगे हम लोग विशेषण के बारे में। तो विशेषण जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, तो इसे आप लोग विशेष तौर पर ध्यान से सुनिएगा। सभी चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे, बस आप केवल पूरे कंसंट्रेशन के साथ में इस क्लास को देखिएगा, है ना।
तो साथियों, हम लोगों ने संज्ञा सर्वनाम के बारे में बात कर चुके हैं, हम विशेषण के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो किसी भी वाक्य के तीन मुख्य अंग होते हैं। अगर आपसे कभी भी पूछ लिया जाए कि किसी वाक्य के कितने अंग होते हैं, तो किसी भी वाक्य के तीन मुख्य अंग होते हैं, कर्ता होता है, क्रम होता है और क्रिया होती है। तो ये तीनों जो हैं ये वाक्य के मुख्य अंग हैं, है ना। इसमें कर्ता और कर्म के बारे में बात करें तो कर्ता और कर्म जो होता है ये संज्ञा या सर्वनाम होते हैं। मतलब वाक्य के जो दो अंग हैं, कर्ता और कर्म, ये आपके संज्ञा या सर्वनाम होते हैं और इनकी जो विशेषता बताता है, यानी संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं, जो कि आज की इस क्लास का हमारा मुख्य उद्देश्य है, यानी हमारा आज का अध्याय है विशेषण, इसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो किसी भी वाक्य के तीन मुख्य अंग होते हैं, कर्ता होता है, क्रम होता है, क्रिया होती है। कर्ता और क्रम जो होता है ये संज्ञा या सर्वनाम होती है और संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं, है ना। तो जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। क्रिया का मतलब होता है कार्य, है ना, क्रिया यानी कार्य होता है और इसकी विशेषता बताने वाले को क्रिया विशेषण कहते हैं, जो कि हमारा अगला अध्याय होगा। जब आप विशेषण पढ़ लेंगे तो विशेषण के बाद में जो हम अध्याय पढ़ेंगे वो होगा आपका क्रिया विशेषण, ठीक। तो चलिए बात करते हैं विशेषण के बारे में कि विशेषण क्या होता है। तो साथियों, वे शब्द, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। विशेषण भी विकारी शब्द होते हैं। जिस प्रकार से हमने बात किया था कि संज्ञा और सर्वनाम विकारी शब्द होता है, ठीक उसी प्रकार से विशेषण भी आपका विकारी शब्द होता है। तो वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। विशेषण भी आपका विकारी शब्द होता है, ठीक। जैसे मोटा लड़का, मोटा लड़का, लड़का शब्द जो है ये संज्ञा है। क्या है? संज्ञा है। और संज्ञा की विशेषता बताना जो बताता है उसे क्या कहते हैं? विशेषण।
तो लड़का की विशेषता क्या है कि वो मोटा है। लड़का की विशेषता है कि वो मोटा है, तो मोटा क्या हो गया? मोटा शब्द आपका विशेषण हो गया, क्योंकि ये संज्ञा की विशेषता बता रहा है। भाई लड़का जो है एक संज्ञा है और संज्ञा की विशेषता है, यानी लड़के की विशेषता है कि वो मोटा है। तो लड़का की जो विशेषता बता रहा है वो कौन सा शब्द हो गया? विशेषण हो गया। मोहन की गाय लाल है, मोहन की गाय लाल है। गाय यहाँ पर संज्ञा है, मोहन भी यहाँ पे संज्ञा है, लेकिन मुख्य संज्ञा आपकी गाय है। क्यों? क्योंकि गाय की विशेषता बता रहा है लाल है। गाय की विशेषता क्या है? लाल है, और लाल आपका क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। तो मोहन की गाय क्या है? लाल है, तो लाल आपका विशेषण हो गया। काला घोड़ा, घोड़ा यहाँ पे संज्ञा है और घोड़े की विशेषता है कि वो काला है, तो काला क्या हो गया? विशेषण हो गया। आदर्श विद्यार्थी, आदर्श विद्यार्थी, विद्यार्थी यहाँ पर संज्ञा है और विद्यार्थी की विशेषता है कि वो आदर्श है, तो आदर्श क्या हो गया? विशेषण हो गया। तो इस परिभाषा और इन उदाहरणों को देखकर ये बात तो समझ में आ गई कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहा जाता है, है ना। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहा जाता है। कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। चलिए आगे बात करते हैं और अब हम लोग बात करते हैं विशेष्य के बारे में। ध्यान दीजिए कि जब विशेषण की बात होगा तब विशेष्य की बात अवश्य होगा। ये विशेष्य क्या होता है? तो जो विशेष्य होता है, ये विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। अभी हमने बात किया कि संज्ञा की जो विशेषता बताता है उसे तो विशेषण कहते हैं, लेकिन विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे मोटा लड़का, है ना, मोटा लड़का, मोटा लड़का में मोटा क्या है? विशेषण है, और लड़का क्या है? संज्ञा है। संज्ञा यानी विशेष, यानी आप कह सकते हैं कि संज्ञा को ही विशेष्य कहा जाता है। संज्ञा को ही क्या कहा जाता है? विशेष्य कहा जाता है, क्योंकि विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है वो विशेष्य कहलाता है। और हम लोग जानते हैं, हम लोग जानते हैं कि विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है वो क्या होता है? या तो संज्ञा होती है या सर्वनाम होता है, है ना, या तो संज्ञा होती है या सर्वनाम होता है। तो विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। यानी मोटा लड़का, लड़का आपका संज्ञा भी है और विशेष्य भी है, है ना। आई बात समझ में? इसी प्रकार से पेड़ की डाल पर तीन कबूतर बैठे हैं। देखिए यहाँ पे कई संज्ञा है, यहाँ पे पेड़ भी संज्ञा है, डाल भी संज्ञा है और तीन भी संज्ञा, सॉरी तीन तो विशेषण है क्योंकि तीन कबूतर बैठे हैं, कबूतर भी संज्ञा है। तो जो विशेष है, विशेष क्या है? मैंने अभी आपको बताया कि विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष कहते हैं। विशेष यानी आप संज्ञा समझ सकते हैं, लेकिन कौन सी संज्ञा? वे संज्ञा जो विशेष है उसे विशेष कहते हैं। क्यों? क्यों देखिए इस उदाहरण में आप देखिए यहाँ पे तीन संज्ञा आया है इस वाक्य में। पेड़ भी एक संज्ञा है, डाल भी एक संज्ञा है और कबूतर भी एक संज्ञा है। लेकिन कबूतर जो है ये विशेष है। क्यों? क्योंकि तीन कबूतर जो है वो पेड़ की डाल पर बैठे हैं, तो ये आपका विशेष हो गया, है ना भाई। तीन तो विशेषण हो गया, उन कबूतरों की विशेषता क्या है कि वे तीन हैं, लेकिन कबूतर क्या हो गया? विशेष हो गया। क्यों विशेष हो गया? क्योंकि यहाँ पे कबूतर है, कबूतर विशेष है। पेड़ भी एक संज्ञा है, डाल भी एक संज्ञा है, लेकिन कबूतर यहाँ पे विशेष संज्ञा है, इसलिए इसे हम विशेष कहते हैं। और जो विशेषण की, विशेषण जिसकी विशेषता बताता है जिस शब्द की, उसे विशेष कहते हैं, है ना। काला घोड़ा में देखिए, काला आपका विशेषण है और घोड़ा क्या है? विशेष है। अभी हमने बात किया था कि घोड़ा एक संज्ञा है और संज्ञा तो है, लेकिन कौन सी संज्ञा है? ये विशेष संज्ञा है। क्यों? क्योंकि घोड़ा काला है। घोड़ा क्या है? काला है, तो इस वजह से इसे विशेष भी कहा जाता है, है ना। वह लड़का बुद्धिमान है, वह लड़का जो है वो बुद्धिमान है, तो बुद्धिमान आपका क्या हो गया? विशेषण। क्योंकि लड़के की विशेषता है कि वो बुद्धिमान है, बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है, है ना। और लड़का क्या है? लड़का एक संज्ञा है, है ना, लड़का एक संज्ञा है। और विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष कहते हैं, है ना, है ना। तो ये आपका क्या हो गया? लड़का आपका विशेष हो गया। ठीक, आई बात समझ में। अब जब हम लोगों ने विशेषण की बात कर लिया और विशेष की बात कर लिया, तो यहाँ पे एक और आपको ध्यान देना है कि प्रविशेषण क्या होता है, है ना। जब जब आपके सामने विशेषण की बात होगा, विशेष्य की बात होगा, तब तब आपको प्रविशेषण का नाम सुनने को मिलेगा, यानी ये प्रविशेषण क्या होता है, है ना। आइए इसको जान लेते हैं क्योंकि ये भी बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका। प्रविशेषण की बात करें साथियों तो विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द प्रविशेषण कहलाते हैं, है ना। विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द प्रविशेषण कहलाते हैं। मतलब ऐसे शब्द जो विशेषण की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? प्रविशेषण। भाई प्रविशेषण जो है वो प्रधन विशेषण से मिलकर बनना है। और विशेषण के बारे में हम लोग जानते हैं कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं। तो प्रविशेषण क्या हो गया? वे शब्द जो विशेषणों की विशेषता बताते हैं उसे प्रविशेषण कहते हैं। जैसे अभी हमने बात किया था कि वह लड़का बुद्धिमान है, तो बुद्धिमान तो हो गया था विशेषण और लड़का हो गया था विशेष यानी संज्ञा, है ना। लेकिन अब इसी उदाहरण को थोड़ा और चेंज करते हैं और अब की बार हम लोग कह रहे हैं कि वह लड़का जो है बहुत बुद्धिमान है। वह लड़का क्या है? बहुत बुद्धिमान है। तो यहाँ पे बुद्धिमान क्या हो गया? विशेषण हो गया। भाई लड़के की विशेषता क्या है? कि वो बुद्धिमान है। लेकिन इसमें प्रविशेषण क्या है? प्रविशेषण यह है कि लड़का जो है वो बहुत बुद्धिमान है। मतलब विशेषण की विशेषता बता रहा है यहाँ पे कि बुद्धिमान तो है लेकिन बहुत बुद्धिमान है, है ना। बुद्धिमान तो है लड़का लेकिन बहुत बुद्धिमान है। तो ये जो बहुत है यही आपका प्रविशेषण है। क्यों? क्योंकि ये बहुत किसकी विशेषता बता रहा है? बुद्धिमान की विशेषता बता रहा है कि लड़का बहुत ज्यादा बुद्धिमान है, बहुत ज्यादा बुद्धिमान है लड़का। तो ऐसे शब्द जो विशेषण या विशेषणों की विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं। मोनी बहुत छोटी है, मोनी बहुत छोटी है, है ना। भाई छोटी क्या है? विशेषण है। छोटी क्या है? विशेषण। मोनी की विशेषता है कि मोनी छोटी है। लेकिन इसमें आगे देखिए छोटी से पहले क्या लगा है? बहुत छोटी है। तो बहुत क्या हो गया? प्रविशेषण हो गया। विशेषण की विशेषता है कि वो बहुत छोटी है, मोनी बहुत छोटी है, तो यह आपका प्रविशेषण हो गया, है ना। कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है, कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है, है ना। कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है। लाल यहाँ पे क्या है? विशेषण है भाई, इसमें विशेषता ही विशेषता है। पहला तो वो कश्मीरी सेब है, इस, इसकी एक विशेषता ये हो गई, है ना।
दूसरा कि जो कश्मीरी सेब है वो लाल है, ठीक, तो लाल आपका विशेषण हो गया। लेकिन विशेषण के पहले देखिए आप क्या लगा है कि कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल है, मतलब लाल तो है लेकिन सिंदूरी लाल है। तो विशेषण की विशेषता बताया जा रहा है कि जो विशेषण है वो सिंदूरी विशेषण है, यानी सिंदूरी लाल है। तो ये क्या हो गया आपका, प्रविशेषण हो गया। हमेशा आप लोग याद रखेंगे कि जब भी वाक्य में आपसे प्रविशेषण के बारे में पूछा जाएगा तो विशेषण के पहले ही प्रविशेषण होगा, ये आप याद रख लीजिए, है ना। जब भी आपको वाक्य में पूछा जाए कि इस वाक्य में प्रविशेषण क्या है, विशेषण क्या है, विशेष क्या है, तो हमेशा याद रखिएगा कि जो प्रविशेषण होता है वो विशेषण से पहले होता है, विशेषण से पहले होता है, है ना। तो हमेशा आप इसे याद रखेंगे, ठीक। तो कश्मीरी सेब सिंदूरी लाल होता है, सिंदूरी जो है आपका ये प्रविशेषण है और लाल आपका विशेषण है, ठीक। तो ये तो बात हो गई विशेषण की, विशेष्य की और प्रविशेषण की, ठीक। हम लोगों ने तीनों मुख्य बिंदुओं पर विस्तार से बात कर लिया। अब यहाँ पे बात आती है विशेषण के प्रकार के बारे में, ठीक। विशेषण के प्रकार के बारे में बहुत सारी मतभेद है। कई किताबों में आपको विशेषण के छह प्रकार मिलेंगे, कई किताबों में आपको विशेषण के केवल और केवल चार प्रकार मिलेंगे, है ना। तो ज़्यादातर किताबों में आपको विशेषण के हिंदी व्याकरण में चार ही प्रकार देखने को मिलेंगे। कुछ किताबें ऐसे हैं जिसमें विशेषण के छह भेद यानी छह प्रकार के बारे में बताया गया है, लेकिन हम लोग मुख्य तौर से केवल और केवल विशेषण के चार प्रकारों के बारे में ही बात करेंगे, ठीक है। तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं। इसमें पहला है संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण, संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण। दूसरा है संख्यावाचक विशेषण, तीसरा है परिमाणवाचक विशेषण और चौथा है गुणवाचक विशेषण। तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं मुख्य तौर पे, संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण या परिमाणवाचक विशेषण और गुणवाचक विशेषण, ठीक है। इसके अलावा भी जैसा मैंने आपको बताया कि कई किताबों में आपको विशेषण के छह प्रकार मिलेंगे, तो मैं थोड़ा सा उसको भी बता देता हूँ। पांचवा जो विशेषण माना जाता है वो माना जाता है व्यक्तिवाचक विशेषण। कौन सा विशेषण? व्यक्तिवाचक विशेषण, ठीक। और इसके अलावा जो छठा और माना जाता है वो होता है विभागवाचक विशेषण।
ठीक, ये दो विशेषण और माने जाते हैं आपके। व्यक्तिवाचक जो विशेषण होता है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा की विशेषता को प्रकट करता है और उसी संज्ञा से बना होता है, इसलिए इसे व्यक्तिवाचक संज्ञा या व्यक्तिवाचक विशेषण कहा जाता है। और विभागवाचक जो विशेषण होता है इसमें पृथकता का बोध होता है, यानी विभाग का बोध होता है, पृथकता होती है इसमें, तो इस वजह से इसे विभागवाचक विशेषण कहते हैं। तो हम लोग इन दोनों के बारे में उतना विस्तार से नहीं पढ़ेंगे, है ना। हम लोग केवल और केवल इन चारों के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं मुख्य तौर पे, संकेतवाचक या सर्वनामिक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और गुणवाचक विशेषण, ठीक। तो साथियों इस क्लास में बस यहीं तक, है ना, क्योंकि क्लास बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आप लोग क्लास को पूरी नहीं देखेंगे, ये मुझे पक्का विश्वास है, है ना, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ज़्यादा लंबी क्लास होने की वजह से आप लोग क्लास को नहीं देखते हैं। तो क्लास ज़्यादा लंबी नहीं होगी, ठीक है। इस क्लास में हम लोग यहीं तक बात करते हैं। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे संकेतवाचक और सर या सर्वनामिक विशेषण के बारे में, ठीक। तो मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपनी तैयारी करते रहिए और खूब मन लगाकर पढ़िए, है ना। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।